Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके वीवो के Y91c model में यदि आपका इसमें स्पीकर अगर वर्क नहीं करना है तो हम इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपका ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लूँगा, इसलिए मैं आपको सीधा बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में मैं आपको इसको मैं देखो मैं क्या क्या बताने वाला हूँ, पहले उस चीज़ को एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो, सबसे पहले तो हम इसके ट्रैक को समझेंगे कि इसका जो ट्रैक होता है वो किस तरीके से होता है, और उसके साथ में ये भी समझेंगे कि अगर आपकी स्पीकर की लाइन में अगर रीडिंग नहीं आ रही है तो हम उसको किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, और अगर इस लाइन में कहीं शॉर्टिंग आ रही है तो हम उसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। और आ, हम ये भी समझेंगे कि अगर दोनों पॉइंट पर रीडिंग आ रही है, ठीक है, इस पर भी ग्राउंड रीडिंग आ रही है, इस पर भी ग्राउंड रीडिंग आ रही है, <clears throat> उसके बाद भी आपका स्पीकर अगर वर्क नहीं कर रहा है तो हम उस चीज़ को किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, हम यहाँ पर इस वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो दोस्तों हम यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, मेरा थोड़ा गला ख़राब है समझाने में, लेकिन फिर भी मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा कि आपको इतना अच्छे तरीके से समझाने के कि इसमें आपको कुछ भी डाउट ना रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम इसके ट्रैक को समझ लेते हैं, समझ लेते हैं कि इसका ट्रैक किन कंपोनेंट से होता हुआ कौन सी आईसी में जा रहा है, और उसके साथ साथ मैं आपको समझाते हुए भी चलूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो जो ये हमारा स्पीकर है वो हमारे यहाँ पर कनेक्ट होता है, इसका एक पॉइंट यहाँ पर कनेक्ट होता है और उसका दूसरा पॉइंट हमारा यहाँ पर कनेक्ट होता है सीसी बोर्ड के, ठीक है, यहाँ पर कनेक्ट होता है। तो दोस्तों, जो ये वाला पॉइंट है ये है हमारे स्पीकर की प्लस वाली सप्लाई होती है, और उसके बाद इधर वाला जो पॉइंट है उस पर आती है हमारे इसकी माइनस वाली सप्लाई। अब दोस्तों यहाँ पर ये माइनस है, इसका मतलब आप ये मत समझ लेना कि ये ग्राउंड है। देखो, जो पावर होता है उसमें भी प्लस माइनस होता है, लेकिन जो पावर के अंदर वोल्टेज के अंदर जो प्लस माइनस होता है उसमें जो माइनस होता है वो ग्राउंड होता है, लेकिन जो सप्लाई के अंदर जो माइनस होता है उसको हम माइनस नहीं बोल सकते। एक तरीके से इस तरीके से समझ लेते कि प्लस वाली लाइन में हमारे इसकी सप्लाई आ रही है और माइनस वाली लाइन से वापस जा रही है, हम इस तरीके से समझ सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि ये ग्राउंड है, ठीक है, ये सिर्फ एक माइनस की सप्लाई है। और उसके बाद हमारी ये सप्लाई कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों जो ये प्लस वाली सप्लाई है और जो ये माइनस वाली सप्लाई है, ये दोनों हमारे यहाँ पर सीसी बोर्ड का जो ये वाला कनेक्टर है इस कनेक्टर पर आ जाती हैं, ठीक है। इस कनेक्टर पर दोस्तों नीचे की तरफ जो तीन नंबर और चार नंबर दो नंबर और तीन नंबर पॉइंट, ठीक है, ये हमारा जो सीसी बोर्ड है, इस सीसी बोर्ड के यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दो नंबर और तीन नंबर पॉइंट, यहाँ पर तो आती है हमारे इसकी प्लस की सप्लाई, और यहाँ पर इसके ऊपर की तरफ जो दो नंबर और तीन नंबर पॉइंट है यहाँ पर आती है हमारे स्पीकर की माइनस वाली सप्लाई। और इसी तरीके से यहाँ पर ये हमारा मेन बोर्ड में जाती है। तो दोस्तों पहले आप वीडियो को अच्छे से देख ले, समझ ले और उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों जो हमारी इसकी प्लस वाली सप्लाई है वो आती है हमारे यहाँ पर इसमें, ठीक है, इसमें प्लस वाली सप्लाई आती है हमारे यहाँ पर नीचे की तरफ दो पॉइंट एक नंबर दो नंबर, इस पर हमारी इसकी प्लस की सप्लाई आ जाती है। और उसके बाद में इसके ऊपर की तरफ जो दो पॉइंट है इस पर आती है हमारी इसकी माइनस की सप्लाई, ठीक है। और उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से सीधा जाती है हमारे इसके पीछे की तरफ, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं जो ये वाली सिम ट्रे लगी है, इस सिम ट्रे के ठीक नीचे की तरफ, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों एक मिस्टेक हो गया, देखो ऊपर की तरफ तो प्लस वाली सप्लाई आती है और नीचे की तरफ माइनस आती है, बस इतना है, ठीक है। और अब दोस्तों उसके बाद कहाँ पर जाती है, उसके बाद जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर देख सकते हैं जो ये सिम ट्रे है, उस सिम ट्रे के यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं जो ये वाली आईसी लगी है, ये है हमारे इसकी साउंड आईसी, ऑडियो आईसी जिसको हम बोलते हैं। इस ऑडियो आईसी में यहाँ पर आप ये देखोगे तो यहाँ पर इसकी जो ये वाला पॉइंट है, यहाँ पर हमारे इसकी प्लस की सप्लाई आती है, ठीक है। स्पीकर का जो प्लस की सप्लाई है वो हमारे यहाँ पर आती है, उसके बाद हमारे इस वाले पॉइंट पर जाती है और उसके बाद यहाँ से जाती है हमारे इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। और उसके बाद जाती है दोस्तों हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, इस आईसी का जो ये वाला पॉइंट है, इस वाले पॉइंट के अंदर हमारी इसकी सप्लाई आ जाती है। और उसके बाद कौन सी सप्लाई होती है, उसके बाद हमारी इसकी माइनस की सप्लाई वो हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट के अंदर आती है, ठीक है। और उसके बाद हमारे यहाँ पर देख सकते हैं इस वाले पॉइंट के अंदर आती है, यहाँ से इस वाले पॉइंट में जाती है, उसके बाद हमारे इस वाले पॉइंट पर, और उसके बाद जो इसका एक नंबर पॉइंट है इस पर हमारे इसकी सप्लाई आ जाती है, ठीक है। इस तरीके से होता है दोस्तों हमारे इसमें स्पीकर का ट्रैक, जो मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर इस लाइन में शॉर्टिंग आती है तो आपको किस तरीके से रिपेयर करना है। देखो शॉर्टिंग कंडीशन यहाँ पर इसमें कोई कंपोनेंट कनेक्ट नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर आपका ओरिजिनल सीसी बोर्ड है तो यहाँ पर आपको एक कैपेसिटर देखने को मिलेगा, आपको इसको हटा देना है। और ये कोयल है उसको भी उस पर आप jumper करके देख सकते हैं, कोयल से शॉर्टिंग नहीं आती, जो कैपेसिटर लगा रहता है उससे शॉर्टिंग आती है, ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, देखो शॉर्टिंग कंडीशन कब आ सकती है, जो जो मैंने ये वाली पिनें बताई हैं वो कहीं इधर कहीं से शॉर्ट हो रही है तो शॉर्टिंग की कंडीशन आ सकती है। बाकी क्योंकि इसके लाइन में कोई भी कंपोनेंट कनेक्ट नहीं है तो शॉर्टिंग कंडीशन बहुत कम रहती है। अब दोस्तों आती है रीडिंग अगर नहीं आ रही है, अगर रीडिंग नहीं आ रही तो मैंने आपको पूरा इसका ट्रैक बता दिया है कि आपको यहाँ पर इसका जो ट्रैक होता है वो कहाँ से होता हुआ कहाँ जा रहा है, तो वो आपको कंप्लीट चेक कर लेना है। जहाँ पर आपको रीडिंग मिलती है वहाँ से आप jumper उठाकर अपने स्पीकर के पॉइंट पर लगा सकते हैं, ठीक है। आपको अगर इतना चेक करना नहीं आता तो सीधा देखो यहाँ से इसकी प्लस वाले पॉइंट के इधर वाले पॉइंट से आप jumper उठा सकते हैं, ये प्लस वाला पॉइंट है और ये वाला इसका माइनस है, तो एक प्लस वाले पॉइंट पे यहाँ से jumper उठाइए और उसके बाद सीधा अपने यहाँ पर जो ये सीसी बोर्ड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखो इस सीसी बोर्ड के यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आप jumper कर सकते हैं प्लस वाले पॉइंट पर, ठीक है। ये अगर रीडिंग नहीं आ रही, और रीडिंग कैसे चेक करते हैं, अपने मल्टीमीटर को बीप रेंज पर सेट करके रेड प्रोब को ग्राउंड पर रख देना है और ब्लैक प्रोब से यहाँ पर चेक करना है, ठीक है। अब दोस्तों हम यहाँ पर ये इस चीज़ को समझते हैं, अगर आपके दोनों पॉइंट पर रीडिंग आ रही है, ठीक है, दोनों पॉइंट पर रीडिंग आ रही है, उसके बाद भी हमारा स्पीकर नहीं चल रहा है, तो उस कंडीशन में क्या फॉल्ट रह सकता है। देखो उसमें हमारा यहाँ पर इसकी ऑडियो आईसी का भी फॉल्ट रह सकता है, लेकिन ऑडियो आईसी को पहले चेंज नहीं करना है, पहले हमें किन चीज़ों को चेक करना है वो आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखो जिस तरीके से हमें भी काम करने के लिए ताकत की ज़रूरत होती है, उसी तरीके से हमारे साउंड आईसी को काम करने के लिए वोल्टेज की ज़रूरत होती है, और वो वोल्टेज आता है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। यहाँ वी बेट का वोल्टेज आता है यहाँ पर इस वाले इस वाले पॉइंट पर। यहाँ पर आपको तीन पॉइंट सात से लेकर चार पॉइंट दो के बीच वोल्टेज मिलना चाहिए। उसके बाद हमारे इस वाले कैपेसिटर के अंदर जाता है और उसके बाद हमारे साउंड आईसी के इस वाले पॉइंट पर चला जाता है। तो दोस्तों अगर आपको यही वोल्टेज यहाँ पर भी नहीं मिलता है तो भी अपना साउंड आईसी वर्क नहीं करेगा। और दोस्तों ये वोल्टेज आता है हमारे इस वाली कोयल से, इस चार्जिंग आईसी से आता है, इस कोयल में अंदर, इस कोयल से हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आ जाता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊँ, देखो इसको वोल्टेज तो मिल गया, देखो हमारे शरीर को सिर्फ ताकत की ज़रूरत नहीं होती, उसके साथ अकल की भी ज़रूरत होती है, ठीक है। अकल मतलब सिग्नल की ज़रूरत होती है हमारे को भी। तो जैसे कि ये सिग्नल हमारे इस ऑडियो आईसी को कहाँ से मिलता है, वो मिलता है हमारे यहाँ पर इस सीपीयू से। जो हमारे यहाँ पर ये जो सीपीयू लगाए, इस सीपीयू से हमारे इस ऑडियो आईसी को सिग्नल मिलता है। और ये सिग्नल कब आता है, जब हम अपने मोबाइल में साउंड से रिलेटेड कुछ एक्टिविटी करते हैं, मतलब जैसे हम रिंगटोन प्ले करते हैं, कुछ गाना वगैरह प्ले करते हैं, तो इससे एक सिग्नल निकलता है, वो सिग्नल आता है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसका टेस्ट पॉइंट है और इस टेस्ट पॉइंट से सिग्नल जाता है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर। तो आपको क्या करना है, इस वाले पॉइंट पर आपको ग्राउंड रीडिंग चेक करनी है। यहाँ पर आपको 300 से लेकर 900 के बीच यहाँ पर आपको ग्राउंड रीडिंग देखने को मिलेगी। अगर यहाँ पर ये रीडिंग नहीं आ रही है तो फिर आप समझ लीजिए अपना सीपीयू का प्रॉब्लम है, वो अपना अगर सीपीयू से अगर लाइन नहीं आ रही है, ठीक है, सीपीयू से इसको कमांड नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर ऑडियो आईसी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों देखो, जैसे आपको यहाँ पर ग्राउंड रीडिंग भी मिल रही है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में कुछ गाना वगैरह प्ले कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर चेक करना है कि यहाँ पर आपको 1.8 का वोल्टेज मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, क्योंकि कई बार क्या होता है, यहाँ पर सिग्नल तो आ जाता है लेकिन यहाँ पर वोल्टेज नहीं बनता है। वो वोल्टेज नहीं बनने का कारण क्या है, जैसे कि देखो माना कि इस वाले पॉइंट से सीपीयू का सिग्नल निकल रहा है, लेकिन जीपीआईओ सेक्शन से यहाँ पर इसको वोल्टेज भी दिया जाता है। जीपीआईओ मतलब जनरल पर्पज़ इनपुट आउटपुट, ठीक है, यहाँ से वोल्टेज भी दिया जाता है इसको। अगर ये वाली लाइन यहाँ पर जीपीओ का सेक्शन भी शॉर्ट है, अगर ये वोल्टेज यहाँ पर नहीं मिलता है तो भी आपका यहाँ पर इसमें साउंड आईसी वर्क नहीं करेगी, क्योंकि इसके अंदर से जो डाटा जाता है उस डाटा को कैरी करने के लिए वोल्टेज की भी ज़रूरत होती है, इसलिए अगर वोल्टेज नहीं मिलता है तो भी आपका यहाँ पर इसमें वर्क नहीं करता है। और अगर दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा, देखो अगर यहाँ पर आपकी ग्राउंड रीडिंग आ रही है लेकिन वोल्टेज नहीं बन रहा है, तो जहाँ से वोल्ट 1.8 का वोल्टेज बनता है वहाँ से आप डायरेक्ट यहाँ पर jumper कर सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ी सी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम होगी, लेकिन यहाँ पर आपका स्पीकर वर्क करने लगेगा, ठीक है। बाकी इसमें ये वोल्टेज तभी आता है जब सीपीयू कमांड देता है, इसलिए बैटरी की थोड़ी बचत करता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हो जाता है प्रॉब्लम, इतना कुछ इफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो I hope दोस्तों जो मैंने यहाँ पर आपको बताया है, समझाया है, वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। और उम्मीद है दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अच्छे से देखा है, समझा है, तो हंड्रेड नहीं एक हज़ार परसेंट आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। और लास्ट कंडीशन अपना यही रहता है इस ऑडियो आईसी को चेंज करना, ठीक है। लेकिन ऑडियो आईसी बहुत कम कंडीशन में ख़राब होती है, ठीक है। तो I hope दोस्तों, तो मिलते हैं यार दोस्त नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।